तो फ्रेंड्स आज ही हमारी वीडियो में होने वाला है माइनर कोड़ फैमिली प्रिविस वीडियो में मैं आपको बताया था यह पार्ट टू है वो पार्ट वन था पहले पार्ट वन देह लेना उपर आयो बटन में लिंक देदिया उसके धरू जाकर चेक अट कर सकते हैं पार्ट वन बे क्या था अच्छे सरु समझ में आईगी फिर आपको second part पार्ट वन में आपको बताया था कि हमारे code family क्या होती है जैसे कि हमारे C major की code family क्या होती है C major code ड़की फैमिली के अंडर C major code की family कי ही code लगेंगे बाहर से आप कोई भी code नहीं ला सकते जैसे कि हमारा C के साथ चलो मेरा मन कर रहे ही मैं जी शाब लगा देता हूँ नहीं बहुत गंदी साउंड आईगी यार जो family के code है वही लगेंगे तो मैंने बताई थी C की major code family E की major code family सारे code जो family के अंदर code होते हैं वो आज की मैंने minor code family बताई है part 2 है यह उसमें क्यों नहीं बताई थी lesson बहुत जादा लंबा हो रहा था तो मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया तो आज की video हमारी होने वाली है minor code family के अपर तो बढ़ते वीडियो में आगे अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइम ने कर तो पहला code हमारा A minor A minor code की family बता रहूं पहला code हमारा A minor second code लगेगा हमारा इसके अंदर F sharp sorry F major third code लगेगा हमारा इसके अंदर G major fourth code लगेगा हमारा इसके अंदर C major कितनी अच्छी sound करते हैं देखते है यह हो गए हमारी A minor की code family अब चलते हम अपनी B minor की code की family के उपपर B minor की code की family क्या होती है यह एक notebook बना लिजे उस पे लिखे लिजे अपनी सारी code family B minor की code की family क्या होती है पहला code हमारा आप B minor second code हमारा G major third code हमारा A major last code हमारा हमारा D major D major हो गया C minor की code की family क्या होगी पहला code हमारा C minor second code हमारा G sharp major third code हमारा A sharp major fourth code हमारा D sharp major वो लगेगा हमारा A major यह वाला हो गया हमारे A chord है पकड़ते हैं A sharp यह वाला हो गया B हो गया, C हो गया, C sharp हो गया, D हो गया, D sharp हो गया हमारा D sharp major अब हम चलते हैं अपने D minor code के उपपर यह है हमारे D minor code यह होगा हमारे D minor code अब सेकिंड कोड इसके अंदर लगेगा हमारा A sharp major आप यहां पर भी लगा सकते हो और A sharp आप यहां पर भी लगा सकते हो दोनों की sound डेग ही है यह हमारा थोड़ा लो में हो गया और यह हमारा हाई में हो गया second code A sharp major third code हमारा C major and last code हमारा F major यह note book पर note कर लिजिए अब चलते हैं अपनी E minor code family के उपपर E minor तेला code second code हमारा C major third code हमारा D major last G major यह हो गया हमारे D minor code की family अब sorry E minor code की family हो गया हमारी अब चलते हैं अपने F minor code family के उपपर पहला code हमारा F minor second code हमारा C sharp major third code हमारा D sharp major fourth chord हमारा last chord हमारा G sharp major इसके अंदर सारे hard hard code हमारा C sharp यह होगे हमारा F minor code family है C sharp भी हमारा bar major हमारा half ऐसे लगेगा बागी आप बार लगाओगे तो इस तरीके से हो जाएगा फिर हमारा होएगा D sharp यह होगे हमारा D sharp फिर हमारा G sharp major यह होगे हमारा D sharp सारे बार में लगेंगे अब चलते हम अपनी last end G minor code family के पर यह होगे हमारा G minor पहला second हमारा होगे हमारा D sharp third होगे हमारा code F fourth and last code हमारा हो गया A sharp major यह होगे हमारा last code अब आपके मैंड में एक बात और आ रही होगी क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में भी ये बात रिबीट करी थी अब भी रिबीट कर रहा हूँ सर आपने बता दिया ए माइनर कोड फैमली क्या होती है आपने बता दिया मुझे सपोस करो हमारा कोई गाना इस शार्प माइनर कोड के अपपर है तब हम कोड फैमली कैसे लगाएंगे मेरे भाई अगर आपका A से लेके A शाब चला गया कितने श्टैप आगे गया है खली एक श्टैप आगे गया है ना सारे code को एक एक step आगे कर दो A-sharp, मैंने A-minor की code की family क्या बताई थी A-minor, F, G, C ये A-minor की code की family है चार code आते हैं family के अंदर अब हमारी A-sharp minor की code की family क्यों जाएगी A-sharp minor, जो F था उसे हम A-sharp कर देंगे जो G था हम उसे G-sharp कर देंगे जो हमारा C था उसे हम C sharp कर देंगे यह हो गए हमारी C sharp sorry A minor की code की family सारे A sharp minor code की family ही हो गई अगर sharp की देखी नहीं है तो सबको A के code आगे करतो वो हमारी sharp की code की family हो जाएंगी जितने A code अगर आप A minor से उठके A sharp minor पे गए हो कितने step खाली A की step तो सारे code एक-एक step आगे हो जाएंगे F का F sharp हो जाएगा G का G sharp हो जाएगा C का हमारा C sharp हो जाएगा इस तरीके से चलेंगे आज की उड़मित नहीं था बस मैंने आपको बता दिया A minor से मेरा major भी खतम हो गया लेसन मेरा minor भी खतम हो गया अब आपको नश वीडियो के चाहिए comment down और वीडियो पसंदे हो तो लाइक करते हैं चैनल पर नहीं तो सस्क्राइब करके बेल आइकन को जुरू हो करने में ताकि भी उडशन आपको मिलता है अच्छुट में तो नहीं था मैं मिलता आपको अगली वीडियो में